हेलो व्यूअर्स, जैसा कि मेरा टाइटल देखकर ही आपको पता लग गया होगा कि मैं कहना क्या चाहता हूं। मैं बिल्कुल सही कह रहा हूं। मंगल की चौथी दृष्टि इतनी सुरक्षा भरी होती है कि जिस घर पर इनकी चौथी दृष्टि पड़ रही हो वह घर प्रोटेक्शन के घेरे में आ जाता है। जिस तरह से बृहस्पति की पांचवी दृष्टि एक अमृत की वर्षा करती है, ठीक उसी तरह से मंगल की चौथी दृष्टि एक सुरक्षा कवच का काम करती है। इनकी चौथी दृष्टि किसी भी भाव पर पड़े वह भाव मजबूत हो जाता है। इनकी चौथी दृष्टि किसी भी ग्रह पर पड़े तो उस ग्रह का कारक जो भी तत्व हैं वो मजबूत हो जाते हैं। मंगल एक सेनापति है और ये हमेशा प्रोटेक्शन देते हैं। तो जिस पर भी चौथी दृष्टि पड़ रही हो आप इसे किसी जेड प्लस सुरक्षा से कम ना आके। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि यदि मंगल की चौथी दृष्टि है आपके किसी भी घर पर तो उस घर को लेकर आप बिल्कुल बेफिक्र हो सकते हैं, निश्चिंत हो सकते हैं। मैं इस बात को यूं ही नहीं कह रहा हूं। आप काल पुरुष की कुंडली उठाकर देख लीजिए। काल पुरुष की कुंडली में चौथे भाव किस चीज का कारक होता है? यह भूमि है, भवन है, माता है, जितने भी सारे भौतिक सुख हैं ये सब रिप्रेजेंट करता है चौथा भाव। अगर हम मंगल को लग्न में बिठाकर काल पुरुष की कुंडली में देखते हैं तो इनकी चौथी दृष्टि चौथे भाव पर पड़ा, तो ये खास करके चौथी दृष्टि मंगल को ही मिली हुई है। कारण कि वे ही एक सेनापति ऐसे हैं, वे ही एक ग्रह ऐसे हैं जो चतुर्थ भाव यानी भूमि और भवन की सबसे ज्यादा सुरक्षा प्रदान कर सकते हैं। इसीलिए कहा गया है कि मंगल की चौथी दृष्टि बहुत ही प्रोटेक्टिव होती है और ये एक सुरक्षा कवच तैयार कर देती है। अतः मंगल की चौथी दृष्टि से हमें बिल्कुल नहीं डरना चाहिए। जहां पर भी इनकी दृष्टि पड़ रही हो वो उस भाव को लेकर हमें निश्चिंत हो जाना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति की चौथे भाव से बैठकर सप्तम भाव पर वे अपनी चौथी दृष्टि डाल रहे हैं तो बहुत लोग तो manglik के वजह से इस बात को लेकर चिंतित हो जाते हैं कि वैवाहिक जीवन ठीक नहीं रहेगा। यद्यपि ऐसा नहीं होता। मंगल की चौथी दृष्टि सप्तम भाव पर पड़ने के कारण सप्तम भाव इतना मजबूत हो जाता है कि अगर वैवाहिक जीवन ना भी सही हो किसी कारण से तो वो टूटने नहीं देते हैं। अब मंगल की अलग-अलग भावों पर चौथी दृष्टि पड़ रही है तो उसका क्या फल आएगा, इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। और यदि उस प्रभाव में कोई ग्रह भी आ रहा है तो उसके कारक तत्व कैसे बचे रहेंगे, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले मैं एक छोटा सा ब्रेक लेता हूं, आप कहीं जाइएगा मत, मैं तुरंत लौटता हूं।
यदि प्रथम भाव पर मंगल की चौथी दृष्टि पड़ रही हो तो प्रथम भाव किस चीज का कारक है? प्रथम भाव हमारी पर्सनालिटी का कारक है। ये किसी के व्यक्तित्व के बारे में बताता है। इससे आदमी का उत्थान पतन भी देखा जाता है। तो जिस व्यक्ति की कुंडली की प्रथम भाव पर मंगल की चौथी दृष्टि हो, वह व्यक्ति व्यक्तित्व का धनी होगा। रोग उसे छू नहीं सकेंगे। उसका व्यक्तित्व समाज में बहुत ही अच्छा माना जाएगा। अगर वही मंगल की दृष्टि उसके दूसरे भाव पर पड़ रही हो तो वह व्यक्ति धन के मामले में निश्चिंत हो सकता है। चाहे कितना भी संकट आ जाए, लेकिन धन उसके पास कभी कम नहीं होगी। अगर वही मंगल की दृष्टि तृतीय भाव पर पड़ रही हो तो तृतीय भाव किस चीज का है? तृतीय भाव संघर्ष का है, साहस का है, छोटे भाई बहनों का है। अतः व्यक्ति का साहस बढ़ा चढ़ा रहेगा, भाई बहनों का पूर्ण सहयोग मिलेगा, व्यक्ति संघर्षशील प्राणी हो जाएगा, वह संघर्ष के बल पर सब कुछ हासिल कर सकता है। मंगल की अगर दृष्टि चौथे भाव पर पड़े तो चौथा भाव भी उनका बहुत प्रिय भाव है, क्योंकि वे कभी नहीं चाहेंगे कि मेरी माता पर, मेरी भूमि पर, मेरे भवन पर किसी की बुरी दृष्टि हो, तो वह अपने दृष्टि से उसे पूरी तरह से सुरक्षा कवच में ले लेते हैं। और व्यक्ति को कभी भी भौतिक सुखों की कमी नहीं होगी, कभी भी जमीन जायदाद मकान से संबंधित लफड़े नहीं होने देंगे। हाँ, यदि अगर मैलेफिक प्लैनेट उसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं तो हो सकता है कि आपको थोड़ी बहुत परेशानी का सामना करना पड़े, लेकिन जीत अंततोगत्वा उसी की होगी जिस पर मंगल की दृष्टि पड़ रही है। अब पंचम भाव को उठा कर लें। पंचम भाव पुत्र का होता है, संतान का होता है, विद्या का होता है, विवेक का होता है, आमोद प्रमोद का होता है। अतः मंगल की दृष्टि एक सुरक्षा कवच के रूप में काम करेगी। षष्ठम भाव ये ऋण रोग शत्रु का होता है। यदि किसी कारणवश मैलिफिक प्लानेट के वजह से अगर व्यक्ति ऋण में भी चला जाता है, लोन भी ले लेता है, तो उसकी भरपाई मंगल तुरंत कर देंगे, क्योंकि मंगल की चौथी दृष्टि उन पर पड़ रही है। अतः ऋण रोग शत्रु से भी जातक को डरने की जरूरत नहीं है यदि मंगल की चौथी दृष्टि उस पर आ रही है। इसी तरह से अगर सप्तम भाव पर मंगल की दृष्टि है तो वह वैवाहिक जीवन को हमेशा हमेशा के लिए बचा कर रखेंगे।
नौबत कुछ भी आ सकती है, अगर किसी मैलेफिक प्लैनेट की नज़र उस पर है तो हो सकता है कि वैवाहिक जीवन में किसी किसी व्यक्ति का मामला कोर्ट कचहरी तक चला जाए, लेकिन इसके वजह से कभी भी वैवाहिक जो संबंध है, जो बंधन है, वो नहीं टूट सकता है, क्योंकि उस पर मंगल की चौथी दृष्टि है, अतः उसकी सुरक्षा वो बनाकर रखेंगे। इसी तरह यदि आठवें भाव पर मंगल की दृष्टि हो तो आठवां भाव क्या होता है? एक ट्रांसफॉर्मेशन का होता है, एक खोज का होता है, रिसर्च का होता है, एक बदलाव का होता है। तो जो भी व्यक्ति कि अष्टम भाव पर मंगल की चौथी दृष्टि हो, वह अष्टम भाव को लेकर निश्चिंत होगा, आयु में कमी नहीं होने देंगे। अब रही नवम भाव। नवम भाव में नवम भाव भाग्य का होता है, पिता का होता है, धर्म का होता है। पिता की तरफ से भी अच्छा खासा सुख मिलेगा इनको, भाग्य इनका बढ़ा चढ़ा रहेगा, धर्म के क्षेत्र में इनको काफी सफलता मिलेगी। हाँ, अब यदि दसम भाव पर मंगल की दृष्टि हो तो उसका क्या फल होगा? तो दसम भाव कैरियर से संबंधित होता है। जिस जातक के दसम भाव पर मंगल की चौथी दृष्टि हो, वह कैरियर से रिलेटेड अच्छा सुख जिंदगी में पालेगा। नौकरी से संबंधित उसको अगर किसी मैलेफिक प्लैनेट के वजह से दिक्कत भी आएगी तो मंगल उसका पूरा प्रोटेक्शन करेंगे और कैरियर उसका हमेशा बढ़ा चढ़ा रहेगा। इसी तरह से ग्यारहवां भाव लाभ पर अगर मंगल की दृष्टि पर रही हो तो चाहे स्थिति कोई भी आ जाए, लेकिन लाभ हमेशा उसका बना रहेगा। लाभ के बारे में, इच्छा पूर्ति के बारे में उसे कभी किसी के पास जाना नहीं पड़ेगा, किसी के बारे में उसके बारे में सोचना नहीं पड़ेगा। बारहवां भाव पर अगर मंगल की दृष्टि है तो ये दृष्टि उनको हो सकता है कि विदेश भी ले जाए। इंपोर्ट एक्सपोर्ट का अगर बिजनेस है तो उसमें काफ़ी ये तरक्की कर लेंगे। ये तो रही भावों की बात कि अगर मंगल की दृष्टि पड़ रही है तो भाव किस तरह से एक्टिव होंगे, भाव को किस तरह से सुरक्षा मिलेगी। लेकिन यदि इन भावों में बैठे कोई ग्रह भी हैं तो उनकी भी पूरी तरह से सुरक्षा हो जाती है। उस ग्रह के जो भी कारक तत्व हैं वो मजबूत हो जाते हैं। मान लीजिए किसी भी भाव पर मंगल की चौथी दृष्टि पड़ रही हो और वहां पर सूर्य बैठे हुए हैं तो क्या फल होगा? सूर्य किस चीज का कारक है? सूर्य आत्मा के कारक हैं, सूर्य राजसत्ता के कारक हैं। अगर व्यक्ति राजनीति के क्षेत्र में हो तो ऐसा व्यक्ति कभी अपने पद से पदच्युत नहीं हो सकता है, या सरकारी नौकरी में भी हो तो उसकी स्थिति हमेशा अच्छी रहेगी, दिनों दिन वह प्रोग्रेस या प्रमोशन के तरफ बढ़ेगा, उसकी आत्मा कभी कुलसित नहीं हो सकती है। इसी तरह से अगर चंद्रमा पर मंगल की चौथी दृष्टि कहीं भी पड़ रही हो तो उस व्यक्ति का चंद्रमा मजबूत हो जाएगा, मानसिक स्थिति उस व्यक्ति का सही हो जाएगा, सोचने समझने और डिसीजन लेने की शक्ति मजबूत हो जाएगी, माता का सुख उत्तम प्राप्त होगा और लक्ष्मी की भी उसे अच्छी प्राप्ति होगी। कारण कि मंगल और चंद्र का एक संयोग लक्ष्मी योग का भी निर्माण करता है। अब यदि बुध पर मंगल की चौथी दृष्टि आ रही हो तो बुध किस चीज का कारक होता है? बुध बुद्धि का कारक होता है, वाणी का कारक होता है। अगर हम काल पुरुष की कुंडली में देखें तो बुध तृतीय भाव का स्वामी होता है, षष्ठम भाव का स्वामी होता है और इसके कारक जो चीज हैं वो बुद्धि होती है, इंटेलिजेंसी होती है। अतः व्यक्ति का बुद्धि बहुत बढ़ा चढ़ा रहेगा। तृतीय भाव कम्युनिकेशन का भी है, कम्युनिकेशन स्किल इस व्यक्ति के पास बहुत अच्छा होगा। ऋण रोग शत्रु से भी इनको कोई परेशानी नहीं होगी, यानी बुध का जो भी कारक तत्व है उसमें इनको मजबूती मिलेगी। उसी तरह से अगर बृहस्पति पर कहीं से भी मंगल की दृष्टि पड़ रही हो तो नैसर्गिक रूप से बृहस्पति धन के कारक हैं, पुत्र संतान के कारक हैं। धन के मामले में ऐसे व्यक्ति निश्चिंत हो सकते हैं, पुत्र संतान के मामले में भी निश्चिंत हो सकते हैं। और ये जिस भाव के कारक होंगे जिसकी कुंडली में, उससे संबंधित जो भी दिक्कतें होगी वो मंगल पूरा कोशिश करेंगे कि हम दूर कर दें। कभी कभार डिस्टर्बेंस आ सकता है क्योंकि ग्रह कभी सिंगल नहीं बैठते हैं। हो सकता है कि मंगल जहां पर चौथी दृष्टि दे रहा हो वहां पर कोई क्रूर ग्रह बैठे हुए हैं या इनके साथ ही कोई ऐसे ग्रह मैलेफिक ग्रह बैठे हुए हैं जो अपनी पूरी ऊर्जा से उस दृष्टि पर को नहीं दे पा रहे हैं, तो फल में कुछ कमी या अधिकता हो सकती है। तो अभी तक तो हमने बात की बृहस्पति की। अगर शुक्र पर मंगल की दृष्टि पड़ रही हो तो उसका क्या फल होगा? तो शुक्र किस चीज का कारक है? शुक्र जो है संपत्ति का कारक है, ऐश्वर्य का कारक है, पति के लिए पत्नी का कारक है, पत्नी के लिए पति का कारक है। अतः शुक्र इन चीजों में भी कमी नहीं होने देंगे।
अगर इसी तरह से शनि पर मंगल की दृष्टि पड़ रही हो तो शनि क्या है? शनि एक कर्म के कारक हैं, तो वैसा व्यक्ति कर्म प्रधान हो जाएगा। समाज में नाम या जो प्रतिष्ठा मिलती है वो शनि के वजह से ही मिलती है। अगर उस शनि पर चौथी दृष्टि मंगल की पड़ रही हो तो उसका शनि स्वतः मजबूत हो जाएगा। तो जो भी उसके कारक तत्व हैं उसमें स्वतः उनको मजबूती प्रदान हो जाएगी। अतः दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर मेरा कंटेंट अच्छा लगे तो please like, share and subscribe करना नहीं भूलें। नमस्कार।